Hi guys, welcome to study India Adda. Good evening सही बच्चों को। I am Rajni. आप लोग का पैरामेडिकल पैरामेडिकल का जो बायोलॉजी का आप लोग का क्लास चलता था वो क्लास आप लोग को स्टार्ट हो गया है। सही बच्चे लाइव आ जाइए। थर्टी प्रश्न लेकर आई हूँ जो आप लोग को हिंदी एवं इंग्लिश दोनों में प्रोवाइड किया जा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल VVI question है बच्चों, जो प्रीवियस ईयर से मैं लेके आई हूँ। ठीक है, सबसे पहले पैरामेडिकल का जो एग्जाम पैटर्न है वो आप लोग नोट कर लीजिए। इसका जो एग्ज़ाम होना है दस पाँच दो हज़ार बीस को, दस मई को, बट अगर लॉकडाउन बढ़ गया तो आप लोग का एग्ज़ाम डेट जो है वो डिले हो जाएगा। ठीक है, अगले मंथ में होगा, अभी कोई तिथि तय नहीं है कब होगा। ठीक है, और इसका जो सब्जेक्ट था, सब्जेक्ट जो है इसमें किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो समान विज्ञान में भौतिक, रसायन और जीव विज्ञान तीनों से क्वेश्चन 25 नंबर के रहेंगे, जो कि 125 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। तो भौतिक एवं रसायन का क्लास बच्चों मॉर्निंग में 8 बजे चल रहा है और जीव विज्ञान का क्लास शाम में 8 बजे से आप लोग का चलता है। अंकगणितीय योग्यता है, अंकगणितीय योग्यता इसमें 15 प्रश्न होंगे जो 75 मार्क्स के होंगे। तो अंकगणितीय योग्यता गणित का क्लास आप लोग का 2 बजे चल रहा है, 2 बजे। ठीक है, हिंदी है, नेक्स्ट हिंदी है, हिंदी से भी प्रश्न पूछे जाएंगे तो इसमें 15 प्रश्न रहेंगे 75 मार्क्स के। अंग्रेजी, अंग्रेजी से भी 15 प्रश्न रहेंगे 75 मार्क्स के, और समान ज्ञान से 20 प्रश्न होंगे जो कि 100 मार्क्स के होंगे। टोटल आप लोग का जो 90 प्रश्न होगा वो कितने मार्क्स का होगा, 450 मार्क्स का होगा। और पारामेडिकल डेंटल जिसको P A, PMD बोलते हैं, इसका भी एग्जाम डेट दस पाँच को सेकंड शिफ्ट में था, PM का फर्स्ट शिफ्ट में था और इसका सेकंड शिफ्ट में था नहीं बच्चों, मतलब है। ठीक है, दस पाँच से है, जो कि ये भी 2 घंटा 15 मिनट से है, 450 नंबर के प्रश्न रहेंगे। तो इसका भी एग्जाम पैटर्न आप लोग नोट कर लीजिए। भौतिक विज्ञान है, रसायन विज्ञान है, गणित है। भौतिक विज्ञान से 20 प्रश्न होंगे 100 नंबर के, रसायन विज्ञान से भी 20 प्रश्न होंगे 100 नंबर के, गणित से 10 प्रश्न होंगे जो कि 50 नंबर के होंगे। जीव जीव विज्ञान से 10 प्रश्न होंगे 50 नंबर के, हिंदी से 10 प्रश्न होंगे 50 नंबर के, अंग्रेजी से 10 प्रश्न होंगे 50 नंबर के, और समान ज्ञान से 10 प्रश्न होंगे 50 नंबर के। कहने का मतलब है कि आप लोग का टोटल 90 प्रश्न होगा जो कि 450 नंबर का होगा। तो आप लोग सभी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, आप लोग कमेंट करते हुए चलिए। आप लोग को किसी भी प्रकार का अगर कोई दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट के थ्रू पूछिए, आप लोग को पूरा सॉल्यूशन मिलेगा, मैं आप लोग को बताऊंगी। तो चलते हैं आज की क्वेश्चन की ओर। वह एकमात्र पक्षी कौन सा है जो पीछे की ओर उड़ सकता है?
क्वेश्चन है हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप लोग को प्रोवाइड किया जा रहा है। Which is the only bird that can fly backwards. तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करते चलिए। इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो ऑप्शन बी होगा, हमिंग बर्ड, जिसको हम लोग गुंजन पक्षी बोलते हैं। ये एक ऐसा पक्षी, एकमात्र ऐसा पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकता है। ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय नहीं है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो होगा हाइड्रा। हाइड्रा जो है वो एक कोशिकीय नहीं है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। नहीं है पूछ रहा है बच्चों कि नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। किस प्रक्रिया द्वारा टैडपोल एक वयस्क मेढक में विकसित होता है? क्वेश्चन जो बोल रहा है कि किस प्रक्रिया द्वारा टैडपोल एक वयस्क मेढक में विकसित होता है, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कायांतरण। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट होगा। इसका राइट आंसर कायांतरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, तोते का अनुमानित जीवन काल कितना होता है? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तोते का अनुमानित जीवन काल कितना होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा तोते का अनुमानित जीवन काल 140 वर्ष होता है। तो इसका जो राइट आंसर वो ऑप्शन डी होगा। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। तोते का अनुमानित जीवन काल 140 वर्ष होता है। नेक्स्ट है, अमीबा जो है, अमीबा अपना भोजन कहाँ पचाता है? अमीबा जो है बच्चों वो अपना भोजन कहाँ पचाता है? तो अमीबा जो है वो अपना भोजन खाद्य पानी, खाद्य पानी में पचाता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, खाद्य पानी। नेक्स्ट है 137 नंबर क्वेश्चन है, कॉकरोच इज, कॉकरोच इज, ठीक है, तिलचट्टा है। तिलचट्टा क्या है ये बताना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तिलचट्टा किस में आता है ये बताना है। तो इसका राइट जो आंसर होगा बच्चों, वो इसका राइट आंसर होगा तिलचट्टा जो है वो सर्वाहारी में आता है, मतलब वो शाकाहारी भी होता है और मांसाहारी भी होता है, इसलिए उसको सर्वाहारी बोलते हैं। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्राणियों में से कौन सा प्राणी परासमरूपी है? नेक्स्ट क्वेश्चन जो बोल रहा है कि निम्नलिखित प्राणियों में से कौन सा प्राणी परासमरूपी है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा सील। ऑप्शन बी जो है, सॉरी, इसका जो राइट आंसर होगा वो ए होगा, हैग मत्स्य। ऑप्शन ए जो है वो इसका करेक्ट होगा, इसका राइट आंसर होगा हैग मत्स्य। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है सिल्वर फिश, जिसको रजत मीन बोलते हैं, इस फाइलम में शामिल है। सिल्वर फिश जो है इस फाइलम में शामिल है, मतलब किस समुदाय में शामिल है ये बताना है सिल्वर फिश। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑर्थोपोडा। सिल्वर फिश जो है ऑर्थोपोडा में शामिल है, जिसको संधिपाद प्राणी बोलते हैं। ऑप्शन बी जो होगा वो करेक्ट है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है बच्चों, निम्न सरीसृपों में कौन सा ऐसा है जिसके हृदय में चार कक्ष होते हैं? सरीसृप प्राणी जो है वो चार ऑप्शन भी दिए हुए हैं, कौन सा ऐसा है जिसके हृदय में चार कक्ष होते हैं? इसका आंसर क्या होगा? तो मगर, मगरमच्छ जो होता है ना, उसके हृदय में चार कक्ष होते हैं। ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, मगरमच्छ होगा। ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है? वन टू थ्री तीनों में नाम दिए हुए हैं। वन में है युगलिना, टू में है अमीबा और थ्री में है पैरामीशियम। तो उदाहरण कौन सा है? नीचे ए बी सी डी में चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें कौन सा सही होगा? एक कोशिकीय जीव का उदाहरण जो होगा बच्चों कौन सा सही होगा? युगलिना तो एक कोशिकीय जीव है, अमीबा भी है, पैरामीशियम भी एक, एक कोशिकीय जीव हो जाएगा। बच्चों यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट होगा। All option all are correct, सभी विकल्प जो है वो सही है। ऑप्शन डी जो होगा वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक बहुकोशिकीय जीव नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक बहुकोशिकीय जीव नहीं है? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा बहुकोशिकीय जीव नहीं है, तो पैरामीशियम जो है वो बहुकोशिकीय जीव नहीं है, ठीक है, ये तो एक कोशिकीय जीव है ना पैरामीशियम, मैं अभी आप लोग को जस्ट बताई, तो बहुकोशिकीय जीव नहीं है, तो ऑप्शन डी जो होगा वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट, इनमें से कौन स्वयं को डुप्लीकेट करने के लिए स्पॉन मैकेनिज्म अपनाता है? क्वेश्चन जो पूछ रहा है कि इनमें से चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन स्वयं को डुप्लीकेट करने के लिए स्पॉन मैकेनिज्म अपनाता है? इसका जो राइट आंसर होगा वो वर्म होगा, ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी मछली है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से मछली कौन सा है ये बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? मछली कौन सा है? सालमान जो होता है बच्चों वो मछली होता है, ठीक है, सालमान जो होता है वो मछली में आता है, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देता है? ऐसा कौन सा स्तनधारी जानवर है वो बच्चा को जन्म नहीं देता है, वो अंडा देता है? यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? 145 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो पैलिटिपस जो है, पैलिटिपस ये अंडे देते हैं, बाकी जितने भी हैं चमगादड़, नेवला, व्हेल, ये सब जो है वो बच्चे देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है 146, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक दीर्घायु है? क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक दीर्घायु है? इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? तो कछुआ जो होता है, टोटोडाइज जिसको बोलते हैं, टोटोआइज, वो जो होता है ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट होगा। कछुआ जो होता है वो सर्वाधिक दीर्घायु होता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है निम्नलिखित, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है बच्चों, निम्नलिखित में कौन सा जीव अंडे देता है और प्रत्यस्ता बच्चे पैदा नहीं करता? इसका राइट आंसर क्या होगा? एकिडीना, एकिडिन, एकिडिन, एकडीना जो है, एकिडीना, ऑप्शन ए जो है एकिडना एक ऐसा जीव है जो अंडे देता है, प्रत्यस्ता बच्चे पैदा नहीं करता है। नेक्स्ट है, स्लीपर जंतु जिसको एनिमल क्यूल बोलते हैं किसका सामान्य नाम है? स्लीपर जंतुक जिसको एनिमल क्यूल बोलते हैं किसका सामान्य नाम है, ये पूछ रहा है क्वेश्चन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा पैरामीशियम, पैरामीशियम इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस जलीय जानवर में पीछे चलने वाले टेंट टेंटेकल्स होते हैं? ऐसा कौन सा जलीय जानवर है जिसमें पीछे चलने वाले टेंटेकल्स होते हैं, कल्स होते हैं, ठीक है? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा जेली मछली। जेली फ़िश जो होता है बच्चों, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एक्वस एसिनस, खाली स्थान है, किसका वैज्ञानिक नाम है ये पूछ रहा है। एक्वस एसिनस किसका वैज्ञानिक नाम है बच्चों, आप लोग बताइए। गधा, गधा को एक्वस एसिनस बोला जाता है, गधा। ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है एक्वस कैबेलस, खाली स्थान है का वैज्ञानिक नाम है, किसका वैज्ञानिक नाम है बच्चों ये बताना है। तो एक्वस कैबेलस जो है ये घोड़ा का हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है बच्चों। नेक्स्ट है एक्वस बर्चेली, एक्वस बर्चेली किसका वैज्ञानिक नाम है? आप लोग वैज्ञानिक नाम याद कर लीजिएगा बच्चों, क्योंकि इससे प्रश्न तो पूछेंगे, एक प्रश्न तो पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है एक्वस बर्चेली किसका वैज्ञानिक नाम है? तो यहाँ पे राइट जो होगा वो क्या होगा? Zebra. Equus burchellii option B जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एसिनोनिक्स ज्यूबेटस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो यहाँ पे राइट क्या होगा? चीता। ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है रोडेंसिया स्क्यूरस अस्क्यूरस, ठीक है, किसका वैज्ञानिक नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गिलहरी। ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट होगा, गिलहरी को बोला जाता है। नेक्स्ट है केकड़े किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? केकड़े जो हैं वो किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? तो केकड़े ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आते हैं बच्चों। सी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है झींगे किस परिवार के होते हैं? झींगे जो होते हैं वो किस परिवार के होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा क्रस्टेशियंस। ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सैरिया लेसर टाइडी का वैज्ञानिक नाम है। सैरिया लेसर टाइडी का वैज्ञानिक नाम है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा छिपकली। ये जो है बच्चों छिपकली का वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट है अबोरियल एटलिस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ये जो है मकड़ी बंदर को बोलते हैं। ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ग्रेबिलिया रोबस्टा किसका वैज्ञानिक नाम है? यहाँ पे राइट जो होगा वो क्या होगा? सिल्वर ओक, सिल्वर ओक हो जाएगा। सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है मकड़ियाँ किस प्रजाति के अंतर्गत आती है? मकड़ियाँ जो है वो किस प्रजाति के अंतर्गत आती हैं? ऑर्थोपोडा, ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आती है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन डी है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन से जीवाणुओं को जीवित और अजीवित, कौन से जीवाणुओं को जीवित और अजीवित दोनों माना जाता है? इसका जो राइट होगा वो होगा वायरस। वायरस जो होते हैं बच्चों वो जीवित और अजीवित दोनों माने जाते हैं, जैसा कि अभी कोरोना वायरस है। नेक्स्ट है अमीबा। अमीबा खाली स्थान है प्रजाति के अंतर्गत आता है। अमीबा किस प्रजाति के अंतर्गत आता है? इसका राइट आंसर होगा प्रोटोजोआ। अमीबा जो है वो प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, किस जलीय जानवर में पीछे चलने वाले टेंटेकल्स होते हैं? इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा जेली मछली, जेली फिश जो बोलते हैं। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, सी होगा। नेक्स्ट है रोंडेसिया म्यूरिडी किसका वैज्ञानिक नाम है? नेक्स्ट है रोडेंसिया म्यूरिडी किसका वैज्ञानिक नाम है? इसका राइट आंसर क्या होगा? चूहा, चूहा को बोलते हैं बच्चों। ए, ए जो है वो करेक्ट होगा। बस इतना ही था, थर्टी क्वेश्चन आप लोग के पूरे हो चुके हैं। सभी बच्चे इसका जो राइट आंसर आता है आप लोग ईमानदारी से बनाइए और वीडियो के अंत में आप लोग कमेंट कीजिए कि आपका थर्टी में कितना सही हुआ। सही बच्चों इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल फिर मिलेंगे बच्चों, तब तक के लिए गुड नाइट। एक आवश्यक सूचना है बच्चों कि जो बच्चे polytechnic, paramedical and paramedical dental का टेस्ट देना चाहते हैं उनके लिए एक और चैनल है जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, न्यू चैनल के नाम से, India two four seven new channel है, ऐसे India two four seven new channel है, ठीक है ना। उसको आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उस पर आप लोग का टेस्ट होगा।